हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे the Hindu newspaper से लिए इंपॉर्टेंट वोकैब जो कि आपके सभी तरह के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और साथ ही आपको बता दूं, इस पार्ट में मैंने 10 वर्ड्स लिए हैं जिनकी मैं आपको इंग्लिश मीनिंग और हिंदी मीनिंग दोनों बताऊंगा और साथ में आपको उस वर्ड का सेंटेंस यूजेस भी बताऊंगा और उस सेंटेंस का हिंदी ट्रांसलेशन भी बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर बहुत ही अच्छा मोटिवेशन कोट है, वो देखते हैं। Difficulties in life do not come to ruin us, but it helps us to get out our hidden strength and powers. Let the difficulties know that you are more difficult than that. जीवन में कठिनाइयाँ हमें बर्बाद करने नहीं आती हैं, बल्कि ये हमारी छुपी हुई सामर्थ्य और शक्तियों को बाहर निकालने में हमारी मदद करती हैं। कठिनाइयों को ये जान लेने दो कि आप उससे भी ज़्यादा कठिन हो। तो चलिए ज़्यादा देर ही न करते हुए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है accentuate. accentuate एक वर्ब है, इसका मीनिंग है टू टू एम्फेसाइज समथिंग और make something easier to notice. Underline, stress, emphasize ये इसके सिनोनिम्स हैं। महत्व डालना या सुस्पष्ट बनाना। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। She uses makeup to accentuate her beautiful eyes. वह अपनी खूबसूरत आंखों को निखारने के लिए मेकअप का इस्तेमाल करती है। नेक्स्ट देखते हैं अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी एक नाउन है, इसका हिंदी मीनिंग है उत्तरदायित्व, जवाबदेही। The fact और कंडीशन ऑफ बीइंग अकाउंटेबल, जवाबदेह होने का तथ्य या स्थिति। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। Citizens must demand accountability from their leaders. नागरिकों को अपने नेताओं से जवाबदेही की मांग करनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं एलैक्रिटी। एलैक्रिटी एक नाउन है, इसका मीनिंग है ग्रेट विलिंगनेस, ईगरनेस और इंथुजियाज्म। हिंदी मीनिंग है अति उत्साह, तत्परता, प्रफुल्लता। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। She accepted the invitation with alacrity. उसने क्षीणता के साथ निमंत्रण स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं अमीलियोरेट। अमीलियोरेट अमीलियोरेट एक वर्ब है, to make something better, improve, better, स्थिति आदि सुधारना, बेहतर करना, मतलब टू मेक समथिंग बेटर। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। Steps have been taken to ameliorate the situation. स्थिति को सुधारने के लिए कदम उठाए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं एप्राइज। एप्राइज एक वर्ब है, इन्फॉर्म और टेल समवन, नोटिफाई, टेल ये इसके सिनोनिम्स है, सूचना देना ये इसका हिंदी मीनिंग है। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। The president has been apprised of the situation. राष्ट्रपति को स्थिति से अवगत कराया गया है।
नेक्स्ट देखते हैं क्या सेंटेंस है। एवेरिशियस। एवेरिशियस एक एडजेक्टिव है। Greedy of gain, excessively acquisitive, specially in seeking to hoard riches. लालची, धन लोलुप। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। She turn out to be a crafty and avaricious politician. वह एक चालाक और लालची राजनेता था। नेक्स्ट देखते हैं Bolster. Bolster एक वर्ब है। देखते हैं इसका मीनिंग क्या है। टू सपोर्ट और encourage somebody, something, to make something stronger. इसके सिनोनिम्स हैं रेनफोर्स, सपोर्ट, बूस्ट। देखते हैं इसका हिंदी मीनिंग क्या है। किसी, किसी को प्रोत्साहित करना, बढ़ावा या समर्थन देना, किसी को अधिक सशक्त बनाना, शक्तिवर्धन करना। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या बनेगा। The fall in interest rate is starting to bolster confidence. ब्याज दरों में गिरावट से आत्मविश्वास बढ़ने लगा है। ये इसका हिंदी ट्रांसलेशन है। ओके, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। बाउंटी। बाउंटी एक नाउन है। अ प्रीमियम और reward specially one offered by a government. Bounty को बोलते हैं हिंदी में इनाम। A sum paid for killing और capturing a person और animal. There was an increase bounty on his head. देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। There was a bounty on his head. उसके सर पर एक इनाम था। नेक्स्ट वर्ड है Collapse. Collapse एक वर्ब है। इसका हिंदी मीनिंग होता है ढहना। टू फॉल डाउन और ब्रेक इनटू पीसेस सडनली, अचानक ढह जाना या टुकड़े टुकड़े हो जाना। देखते हैं इसका सेंटेंस यूजेस क्या होगा। A lot of buildings collapsed in the earthquake. भूकंप में बहुत सारी इमारतें ढह गईं। इसी से रिलेटेड मैंने और भी सेंटेंस लिए हुए हैं, क्योंकि ये Collapse वर्ड जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में ये Collapse का सिनोनिम्स पूछा जाता है, तो मैंने इससे रिलेटेड और भी सेंटेंस लिए हुए हैं। Share prices collapsed, became lower is suddenly after news of poor trading. खराब ट्रेडिंग की खबर के बाद शेयर की कीमतें गिर गईं, अचानक कम हो गईं। Lots of people lost their jobs when the property market collapsed. Property market के ढह जाने से बहुत से लोगों की नौकरी चली गई। ये इसका हिंदी ट्रांसलेशन है। सो ये था इस वीडियो का कंप्लीट डिस्कशन। मैंने इसमें टेन वर्ड्स लिए थे, छोटा वीडियो बनाया मैंने ताकि आपका ज़्यादा समय ना खराब हो और आपको वर्ड्स भी पता चल जाएं। इसमें मैंने हिंदी मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग और सेंटेंस का यूजेस और आपको सेंटेंस में उस हिंदी का ट्रांसलेशन क्या होगा वो भी बताया। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा।
सो ये था इस वीडियो का सीरीज़ का पार्ट वन। अगर आपको ये पार्ट अच्छा लगा हो तो आप सभी कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कर सकते हैं। आई होप कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ वर्ड्स जानने को मिले होंगे। और साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि मेरे द्वारा बनाए गए हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और साथ ही आपको बता दूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram चैनल का लिंक दे रखा है, आप वहां से हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप Telegram पर सर्च करेंगे at the rate banking dwaar, वहां से भी आप हमारे Telegram को ज्वाइन कर पाएंगे। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.